सो वेलकम बैक गाइस मेरा नाम अमलान है और आज के इस मेक Knowledge Free कैंपेन में हम देखेंगे कि आप bigbasket में किस प्रकार अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। जो भी आपके पास एंड्रॉयड पास स्मार्टफोन हो उसमें आपको प्ले स्टोर में जाना होता है। प्ले स्टोर में जाके आप एप्लीकेशन को खोजते हैं। तो इस केस में हम bigbasket की बात कर रहे हैं। तो bigbasket एक ग्रोसरी ऐप है जहाँ से आप सब्जी वगैरह वगैरह चीज़ें खरीद सकते हैं। आजकल तो कोई भी ऐप में कई सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो खैर पॉपुलरली जब bigbasket शुरू हुआ था तो उसमें सिर्फ ग्रोसरी ही मिलती थी। तो हम इस एप्लीकेशन को काफ़ी इस्तेमाल किए हैं। इनफैक्ट bigbasket ही नहीं, बिग डेली भी यूज़ किए हैं, तो काफ़ी अच्छा लगा हमें। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाने देते हैं। एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल हो चुका है। कोई भी एप्लीकेशन जब आप शुरुआती तौर में इंस्टॉल करते हैं तो आपको ऐप एक्सेस परमिशंस पूछता है और लाइक कई सारी चीज़ें वो बताता है क्या क्या कर सकता है। यहाँ पे देखते हैं कि bigbasket में कैसे क्या चीज़ें हैं। ये हमें कह रहा है कि एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं आप? नहीं, हम बिल्कुल एग्जिस्टिंग कस्टमर नहीं हैं। और यहाँ पे चूज़ लोकेशन एक बार दे देते हैं हम, तो ये ऐप एक्सेस परमिशंस हो गया। ये लोकेशन अपने आप सर्च कर लेगा हम जहाँ पे भी हैं। परफेक्ट लोकेशन ठीक है, काइंड ऑफ चलेगा। ये एक्चुअली लोकेशन तो है नहीं, लेकिन आसपास ही है कई लोकेशन का। तो लोकेशन तो चेंज हो गया और ये इस तरीके से ऐप का इंटरफेस है। हम फ़िलहाल कोई अकाउंट क्रिएट नहीं किए अब तक, है ना। तो यहाँ पे देखिए लॉगिन और साइन अप दो ऑप्शन है, तो मैं साइन अप करता हूँ। आज के तारीख में मैं जो देख रहा हूँ, आप कोई भी एप्लीकेशन में या फिर अपने एग्जिस्टिंग फेसबुक या गूगल अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं या फिर अपने मोबाइल नंबर से आप एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि हम एक साइन अप करते हैं तो बेसिकली हमने अपना नंबर दे दिया है और उस नंबर पे एक ओटीपी जल्द चले आएगा और सेल्फ डिटेक्ट हो जाना चाहिए। तो हम रुक जाते हैं थोड़ा, आ गया और ये आप देख सकते हैं कि ये सारा चीज़ हो गया। तो उसके बाद आपको नाम, उसके बाद आपका ईमेल एड्रेस, ये सारी चीज़ें देना है। तो आप ऐसा आपको देना है जो आपने पहले कभी शायद इसके अकाउंट में क्रिएट करते हुए bigbasket के डेटाबेस में ना हो, तो आप यूनिक चीज़ें दीजिए। तो जैसे कि मैं यहाँ पे दे देता हूँ अमलान दत्ता, और यहाँ पे दे देता हूँ मैं seven seven at the rate Gmail dot com. Start shopping. तो ये हो गया मेरा अकाउंट क्रिएट। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ऑर्डर हिस्ट्री है, वॉलेट में फ़िलहाल हमने कुछ रिचार्ज कराया नहीं है। मेरा अकाउंट तो क्रिएट हो गया और मैं अपना एड्रेस को कभी भी जाके यहाँ से जाके चेंज भी कर सकता हूँ, है ना। तो जैसे मैं ऐड अ न्यू एड्रेस करना चाहता हूँ तो यहाँ से मैं अपने सारे डिटेल्स जो है वो यहाँ पे दे सकता हूँ। तो एक मिनट में करके और फिर रिज्यूम करता हूँ। तो मैंने अपना करेक्ट एड्रेस यहाँ पे जैसे डाल दिया है। ये जो भी एड्रेस है ये फ़िलहाल मेरा जो एड्रेस के लिए मैं कुछ एक शॉर्ट फॉर्म रखना चाहता हूँ, जैसे कि मेरा होम एड्रेस है, इसलिए मैं इसको निकनेम जो दे रहा हूँ वो होम दे रहा हूँ, है ना।
तो जैसे कि मैं landmark for easy reach out, तो आसपास कोई नया लैंडमार्क है, डी जैसे डी वी स्मार्ट है, तो बस ये हो गया। तो ऐड एड्रेस, तो हमारा एड्रेस इस तरीके से हम जोड़ सकते हैं। जैसे कि आज हमने होम एड्रेस इसमें ऐड किया है, तो आप और भी एड्रेस मान के चलिए आप ऑफिस एड्रेस, पेरेंट एड्रेस, तो इस तरीके से आप एड्रेस सेलेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो आइए आप थोड़ा सा ऐप के बारे में हल्का सा देख लेते हैं। तो इस ऐप में जैसे कि आपको पता ही होगा, आप कई सारी चीज़ें खरीद सकते हैं। पहले एक ज़माने में फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के लिए काफ़ी पॉपुलर था, अभी आप जैसे देख सकते हैं सारी ग्रोसरी आइटम्स, तो क्लीनिंग, हाउस होल्ड सर्फ, सीरियल, ये वो कैटेगरीज़ हैं बने हुए हैं। तो आपको अगर आप कैटेगरीज़ में जाते हैं, जैसे कि आपको पता है कि हाँ मुझे तो फूड ग्रेन्स या ऑयल से ख़रीदनी है, सरसों का तेल चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो मेरे को इसी में जाना है, तो इसके अंदर भी आप जा सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं आइटम्स रखे हैं। तो जैसे कि मुझे मान के चलिए सनफ्लावर ऑयल चाहिए, तो मैं जैसे कि ऐड कर लेता हूँ, तो इसमें होता क्या है, bigbasket यानी बास्केट में घुस जाता है ये, तो आपके बास्केट में चला गया। एक बार जैसे आपके बास्केट में आ गया, उसके बाद आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसको डिलीट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं क्वांटिटी। यहाँ से फिर आप जब चेकआउट करते हैं तो आपको पूछा जाता है कि कहाँ आप डिलीवर कराना चाहते हैं और कितने बजे डिलीवर कराना चाहते हैं। अगर अभी का अभी मान के चलिए six P M to eight P M आप डिलीवर कराना चाहते हो तो ठीक है, नहीं तो इसको आप चेंज भी करा सकते हैं, स्लॉट्स भी अवेलेबल होते हैं, है ना। डिलीवरी एड्रेस भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। एक बार डिलीवरी और आपका समय का स्लॉट आपने दे दिया, फिर आप आगे बढ़ सकते हैं यहाँ पे, और जाहिर सी बात है कि आपको फिर पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट में भी आप कई सारी चीज़ें पाएंगे। तो देख सकते हैं कि आपके पास पेटीएम है, पेज़ैप है, क्रेडिट डेबिट कार्ड है, नेट बैंकिंग है, यूपीआई है, वॉलेट है, और आपके पास कैश ऑन डिलीवरी भी है, कार्ड ऑन डिलीवरी भी है। तो आप जो ऐप जो भी आपको इसमें से पे करना है आप उसको इस्तेमाल कर लीजिए, और आप अगर आप इसको इस्तेमाल करके पे कर लेते हैं तो आपका ऑर्डर जो है आ, एक तरीके से प्रोसेस हो जाता है। तो खैर आज का ये ट्यूटोरियल ये नहीं था कि हम bigbasket में ऑर्डर कैसे प्लेस करते हैं, ये था कि आप किस तरीके से bigbasket में अकाउंट क्रिएट करते हैं। लेकिन मोटा मोटी मैं आपको ये दिखाया हूँ कि कैसे bigbasket में एक अकाउंट क्रिएट किया जाता है और किस तरीके से आप हल्के में शॉपिंग भी कर सकते हो। हल्के में क्यों बोला मुझे खुद को नहीं पता। <laughs> एनीवेज, अगर आपको हमारा आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया और अगर आप जा आपको ऐसा लगा कि हाँ यार ये वाकई में मतलब इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसके पहले कि मैं भूल जाऊँ, आप यहाँ से अपने ऑर्डर को कैंसिल भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो तो यहाँ से कैंसिल भी हो सकता है। और दूसरा, आप यहाँ पे ओपन में जाके यहाँ से भी अपना ऑर्डर्स आप चेक कर सकते हैं। My account में जाएंगे आप और यहाँ से my orders history में आपको आपका ऑर्डर दिख जाएगा। खैर <laughs> मैं ये भूल ही गया था। खैर चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाए रखना नोटिफिकेशंस के लिए। Thank you so much.